तो दोस्तों देख सकते हैं हमारे पास एक रेडमी का 9 आए है, तो इसमें जो है गूगल एफआरपी लॉक लग चुका है। तो इस एफआरपी को किस तरह से आपको रीसेट करना है तो मैं इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे वाईफाई के साथ इसको कनेक्ट करता हूँ, नहीं तो ये नहीं होगा। यहाँ पे देख सकते हैं ये थोड़ा सा टाइम लग रहा है, इंटरनेट इसमें नहीं है सिम में शायद। तो सिंपली मैं यहाँ पे वाईफाई के साथ एक बार कनेक्ट कर लेता हूँ। ओके, तो मैं थोड़ा सा वीडियो को स्पीड प्ले कर दिया हूँ, इसका रीज़न है थोड़ा सा टाइम सेव हो जाए इसलिए। तो दोस्तों ये थोड़ा सा बाईपास होने में बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा था, तो मैंने सोचा कि इसके वीडियो बना देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं पुराना वाला जीमेल मांग रहा है, नेक्स्ट का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो दोस्तों इसको किस तरह से करना है, चलते हैं पीसी के स्क्रीन पे। तो सबसे पहले आपको ये सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेना है, सारा का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पार्ट में दे दूंगा। तो सबसे पहले मैंने इसको एक्सट्रैक्ट कर लिया है। उसके बाद एस पी फ्लैश टूल को भी एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। एक्सट्रैक्ट करने के बाद देख सकते हैं एस पी फ्लैश टूल हमारा आ चुका है। उसके बाद सिंपली आपको एस पी फ्लैश टूल को यहाँ पे ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे मैं करता हूँ इसको ओके। उसके बाद ये थोड़ा सा ओपन होने में टाइम लगता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं इसको साइड कर लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पे मैं आपको दिखाने के लिए क्या करता हूँ, इसको क्लोज करता हूँ। चूज़ पे जाते हैं हम। चूज़ पे जाने के बाद आपको डेस्कटॉप पे जाना है, उस फाइल के अंदर जाना है। ओके, तो यहाँ पे हमारा यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे नहीं है, तो बैक करते हैं हम यहाँ पे थोड़ा सा। तो यहाँ पे बैक कर लेते हैं। बैक करने के बाद आपको यहाँ पे Xiaomi DF file पे यहाँ पे जाना है, ऑथ फाइल के ऊपर। तो यहाँ पे इसको आपको सिलेक्ट कर देना है। ओके, तो यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया। उसके बाद आपको यहाँ पे फिर से आपको डेस्कटॉप के ऊपर चले जाना है, उस फाइल के अंदर जाना है। उसके बाद Redmi 9i file के अंदर जाना है। ओके, तो यहाँ पे हमारा स्कैटर फाइल को हमने सिलेक्ट कर दिया। उसके बाद आपको फॉर्मेट पे जाना है। ओके, फॉर्मेट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे मैनुअल फॉर्मेट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद उस फाइल के अंदर जाना है, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे क्लिक करते हैं हम, तो हमारा ये Redmi 9 आए हैं। तो आपका अगर Redmi 9 है तो उसमें भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे सारा कोड दिया गया है एम आई अकाउंट का, एफ आर पी का, फॉर्मेट डाटा का। तो हमारा इसमें एफ आर पी है, तो हमने यहाँ पे एफ आर पी कोड को यहाँ पे पेस्ट किया। उसके बाद सेकंड में सेकंड वाला कोड को यहाँ पे पेस्ट कर देना है। ओके, तो हमने एफ आर पी के लिए किया। तो आप यहाँ पे देख लीजिए एफ आर पी के लिए अगर आपका एम आई अकाउंट है या फिर जो है पैटर्न लॉक है तो उसमें भी कर सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ आपको एफ आर पी के लिए बता रहा हूँ। तो Redmi 9i का अगर आपका Redmi 9 है तो उस, उस फाइल को आप एक्सट्रैक्ट कीजिए, उसके अंदर इस वो कोड मिलेगा। तो मैं इसको कट कर देता हूँ। इतना सा काम आपको करना है। उसके बाद आपको एम सी टी टूल जो है इसको बाईपास टूल और टूल वाला टूल इसको आपको रन करना है। उससे पहले आपको एंटीवायरस को डिसेबल कर देना है, नहीं तो ये जो है रन नहीं होगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इसका एंटीवायरस जो है विंडोज़ 10 का बाय डिफ़ॉल्ट जो रहता है वो ही आपको करना है। रियल टाइम प्रोटेक्शन अलग से एंटीवायरस है तो उसको आपको ऑफ कर देना है। ओके, तो सिंपली आप इसको रन करेंगे तो एक ही बार में ये रन हो जाता है। उसके बाद आपका जो लिप ड्राइवर है वो इंस्टॉल होना चाहिए मीडियाटेक का, तो वो हमने कर लिया है। उसके बाद सिंपली आपको ऑटो पे रहने के बाईपास पे क्लिक करना है, तो इंस्टॉल ड्राइवर ओके बता रहा है। उसके बाद आपको फ़ोन को सिंपली यहाँ पे कनेक्ट करना है volume up and down की को प्रेस करके। ओके, तो एक ही बार में आपका फ़ोन कनेक्ट हो जाएगा अगर आपका यूएसबी लिप ड्राइवर इंस्टॉल है तो। ओके, तो यहाँ पे यूएसबी कॉम भी हमारा यहाँ पे बता रहा है यहाँ पे 14। ओके, तो यहाँ पे क्लिक करना है। तो ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कनेक्शन में जाना है। कनेक्शन में यहाँ पे आपको टिक कर देना है यहाँ पे। ओके, यहाँ पे इसको हाई कर देना है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे कॉम को यहाँ पे सिलेक्ट करना है, जो कॉम आपका यहाँ पे शो कर रहा है डिवाइस मैनेजर में भी ये शो करेगा। ओके, तो यहाँ पे कर देना है। उसके बाद इसको क्लोज कर देना है, इतना सा काम करना है। उसके बाद आपको सिंपली स्टार्ट देना है। तो एक ही बार में आपका डाउनलोड ओके बता दिया, फॉर्मेट ओके बता दिया है। ओके, तो यहाँ पे आपका जो एफआरपी है वो रिसेट हो गया है। तो थोड़ा सा यहाँ पे मैं वीडियो को स्पीड प्ले कर देता हूँ, स्किप का ऑप्शन भी आ चुका है। तो इस तरह से जो है आप अपने रेडमी शाओमी का फ़ोन को आराम से कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत थैंक्स. ओके.